नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। तो आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे शुगर लेवल कम करने वाली दवाइयों के बारे में। तो ऐसी मेडिकल कंडीशन प्रोड्यूस होती है कि जिसके अंदर आपके शरीर के अंदर शुगर लेवल जो है 200 से ज़्यादा हो जाता है या फिर शुगर की मात्रा जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ने लगती है और वो जो है वो प्रॉपर मैनेज नहीं रहती या फिर प्रॉपर कंट्रोल में नहीं रहती। तो शुगर लेवल को कंट्रोल करने के लिए कौन सी दवाइयाँ यूज होती है, कौन से तरीके यूज होते हैं, तो उसके बारे में डिटेल में सीखेंगे हम आज के VIDEO LECTURE में और कवर करेंगे अलग-अलग टॉपिक्स को। जैसे कि शुरुआत में हम उसका बेसिक समझेंगे कि ये प्रॉब्लम एक्चुअल में क्या है, फिर उसके सिम्टम्स क्या होते हैं, कौन से कारण से ये प्रॉब्लम हो सकती है, फिर उसका डायग्नोसिस कैसे हो सकता है, प्रॉपर ट्रीटमेंट के क्या अलग-अलग ऑप्शंस अवेलेबल है और लास्ट में जानेंगे कि कौन से अलग-अलग medicine के ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है ये कंडीशन को मैनेज करने के लिए। तो ऐसे ही सीखने के लिए आप medicine कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं कि बहुत सारे दवाई के बारे में आप सीख सकते हैं, बीमारियों के बारे में सीख सकते हैं और उनके बारे में डिटेल जानकारी के लिए आप medicine कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऐप पर। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो बात है टॉपिक पे और समझते हैं शुगर कम करने वाली दवाइयों के बारे में। तो ये प्रॉब्लम के बेसिक पे आते हैं हम। तो ये ऐसे मेडिकल कंडीशन है कि जिसके अंदर आपके शरीर के अंदर ब्लड शुगर की जो मात्रा है वो काफी ज्यादा बढ़ने लगती है। जो नॉर्मल वैल्यू होती है उसके कंपेयर में शुगर लेवल जो है वो बढ़ने लगता है। तो इसको हम मेडिकल टर्म्स में टाइप 1 या फिर टाइप 2 डायबिटीज कहते हैं। तो उसमें से हम स्पेशली आज डिस्कस करेंगे टाइप 2 डायबिटीज के बारे में। तो सबसे पहले आप यहाँ पे एक देख लो कि जो एक चार्ट यहाँ पे है कि ब्लड ग्लूकोज का ये जो आप चार्ट यहाँ पे देख रहे हैं कि जिसमें जो नॉर्मल वैल्यूज यहाँ पे लिखी हुई है कि अगर आप फास्टिंग कंडीशन में आपके शुगर की जांच कराते हैं तो वो आती है, अ, 80 से 100 के बीच में, तो वो हम नॉर्मल मानेंगे। फिर खाने खाने के बाद आप चेक करते तो वो रहना चाहिए 170 टू 200 जितना, मतलब कि 200 के कम है। और खाने के 2-3 घंटे बाद जो है वो 120 से 140 के आसपास रहता है। तो ये एक नॉर्मल कंडीशन है। बट मान लो कि आपका आता है, अ, 101 से 125 के बीच में फास्टिंग में, तो हम प्री डायबिटिक कंडीशन कहते हैं। खाना खाने के बाद 200 के भी ऊपर जा रहा है तो वो भी प्री डायबिटिक कहा जाएगा। और खाने के कुछ, अ, 2-3 घंटे बाद 140 से अबव हो रहा है तो वो प्री डायबिटिक्स कही जाएगी। पर अगर फास्टिंग कंडीशन में वो शुगर लेवल 126 से ज़्यादा है, खाना खाने के बाद 200 से ज़्यादा रहता है, तो ऐसे कंडीशन को हम कंफर्म कर सकते हैं एज अ डायबिटिक कंडीशन। तो रेगुलर आपको शुगर की जो है जांच करानी चाहिए और प्रॉपर उसका डायग्नोसिस करवाना चाहिए कि जिससे आप ये प्रॉब्लम को जो है वो प्रॉपर तरीके से मैनेज कर सकें।
तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं कि सिम्टम्स क्या डेवलप होते हैं, कि आपके शरीर के अंदर क्या ऐसे चेंजेस होते हैं कि जिससे आपको पता लगता है कि शायद आपकी शुगर लेवल जो है वो बढ़ रही है और आपको एक प्रॉपर डायग्नोसिस कराना चाहिए। तो सबसे पहले क्या होता है शुरुआत कि आपको बार बार जो है वो पेशाब लगता है, जो फ्रीक्वेंट यूरिनेशन की कंडीशन जो है वो प्रोड्यूस होती है कि हर एक घंटे पे आपको पेशाब करने जाना पड़ता है या फिर हर आधे घंटे के आपको यूरिनेशन के लिए जाना पड़ता है, या फिर समझो कि आप रात को सोए हुए हैं तो हर दो या तीन घंटे पे आपको उठना पड़ता है पेशाब करने के लिए। तो ये एक पहला सिम्टम डेवलप होता है। फिर सेकंड हम देखें तो जब आप यूरिनेशन के लिए जाते हैं तो उस दौरान आपको दर्द होता है कि जिसको हम पेनफुल यूरिनेशन की कंडीशन कहते हैं। तीसरा सिम्टम्स हम देखें तो जो वाउंड वगैरह होते हैं, मतलब कि कोई इंजरी हुई है तो इंजरी की जो हीलिंग की जो प्रोसेस होती है वो काफ़ी ज़्यादा डिले हो जाती है आपके अंदर। कि मान लो कि यूजुअली किसी इंसान के अंदर चार या पाँच दिन में या फिर मैक्सिमम दस दिन में वाउंड हीलिंग जो है वो हो जाती है। तो आपके अंदर क्या हो रहा होगा कि एक महीना हो जाए, दो महीना हो जाए, तीन महीने हो जाए, फिर भी ये जो वाउंड है वो इसी तरह का रहता है, कोई ज़्यादा उसमें फ़र्क नहीं पड़ता। तो जो घाव सूखने में जो है वो काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है, तो ये एक सिम्टम डेवलप होता है। फिर ऑलवेज हंग्री, मतलब कि आपको जो है वो क्रेविंग्स ज़्यादा होते रहते हैं और बहुत ज़्यादा जो है वो आपको भूख लगती है। कि मान लो कि आपने अभी 12 बजे खाया है, फिर भी उसके दो या तीन घंटे बाद आपको वापस भूख लगेगी, फिर उस वक्त आपने कुछ खाया, फिर शाम को पाँच या छः बजे वापस भूख लगेगी। ऐसे रेगुलर टाइम इंटरवल पे आपको काफ़ी ज़्यादा जो है वो भूख लगती है। फिर पांचवी कंडीशन देखें तो काफ़ी ज़्यादा जो है वो प्यास लगना, बहुत ज़्यादा जो है वो आपको प्यास लगती है, तो ये भी एक सिम्टम होता है डायबिटीज़ के अंदर। फिर छठा हम सिम्टम देखें तो न्यूरोपैथी के जो अलग अलग सिम्टम्स, जैसे कि आप जो है वो नंबनेस जैसा फील करते हैं न्यूरॉन्स के अंदर, कि जैसे सेंसेशन सही से नहीं हो रहे हैं। फिर लॉस ऑफ फीलिंग्स कि कुछ सेंसेशन नहीं आ रहे आपको वहाँ पे प्रॉपर, टिंगलिंग जैसा फील होता है, बर्निंग सेंसेशन कई बार फील होती है, तो ये भी डायबिटिक के ही सिम्टम्स माने जाते हैं। फिर अचानक से आपका वजन जो है वो कम हो जाता है कि मान लो किसी इंसान का वजन था अप्रैल के अंदर एट जीरो जितना था, ओके, एट जीरो एटी किलोग्राम जितना उसका वजन था, पर वही मई मंथ आते आते उसका जो वजन हो जाता है वो हो जाता है अराउंड सेवेंटी के जी जितना। तो मतलब पंद्रह दिन या फिर एक महीने के टाइम इंटरवल में आपका इतना ज़्यादा वजन जो है वो अचानक से लॉस होता है और बिना किसी एक्सरसाइज किए या फिर मतलब नॉर्मल आप रूटीन लाइफ ही आपकी जी रही है और अचानक से आपका दस पंद्रह किलो जितना वजन जो है वो कम हो जाता है। तो ये भी एक सिम्टम है कि अगर आपके शरीर में शुगर की मात्रा बढ़ने लगी है तो ये सिम्टम जो है वो डेवलप होना शुरू हो जाता है।
फिर नेक्स्ट, अगर ये कंडीशन लंबे समय तक रहती है और आप उसको प्रॉपर मैनेज नहीं करते, मतलब कि काफ़ी लंबे समय तक आपकी शुगर लेवल 200 से अधिक ही रहती है, तो ऐसे कंडीशन में क्या होगा कि आपके न्यूरोपैथी के सिम्टम्स डेवलप होने लगेंगे। और उसमें स्पेशली जो हमारी ऑप्टिक न्यूरॉन्स होती है कि जो हमें आंखों की रोशनी के लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो उसके कारण क्या होता है कि जो ऑप्टिक न्यूरॉन डैमेज होने लगती है, तो जिसके कारण धुंधला दिखने लगता है, आंखों की रोशनी जो है धीरे धीरे कम होने लगती है, ब्लर विजन हो जाती है, तो ये भी एक सिम्टम डेवलप होता है। फिर जो पेशेंट होता है डायबिटिक, अगर उसकी शुगर लेवल प्रॉपर मैनेज नहीं रहती, कंट्रोल में नहीं रहती, तो क्या होता है उनको बार बार यूरिन इन्फेक्शन होने लगते हैं कि जिसको हम यूटीआई कहते हैं, और यूटीआई का रिस्क बढ़ जाता है आपके अंदर। लेडीज है तो उनके अंदर वजाइनल इन्फेक्शन के रिस्क जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं, या फिर आपको काफ़ी ज़्यादा वजाइनल इन्फेक्शन होने रहते हैं। और पुरुषों के अंदर यीस्ट इन्फेक्शन जो है वो देखने को मिलते हैं। तो ये हो गए उसके सिम्टम्स। अब जानते हैं कि रीज़न क्या है ये प्रॉब्लम के लिए। तो एक रीज़न है कि वो बैड हैबिट्स आपकी, तो खाने पीने की जो कुछ ऐसी आदतें होती है, जैसे कि आप अनहेल्दी ड्रिंक्स लेते हैं कि जिसमें काफ़ी ज़्यादा एडेड शुगर्स वगैरह होती है, जंक फूड आप काफ़ी ज़्यादा कंज्यूम करते हैं, स्वीट्स वगैरह काफ़ी ज़्यादा लेते हैं, और घर पे रेस्ट करते हैं, गेमिंग वगैरह करते हैं, और कोई एक्सरसाइज ही नहीं है, मतलब कि आप एक सीडेंटरी लाइफस्टाइल जी रहे हैं, तो उनमें भी ये प्रॉब्लम जो है वो आगे जाके हो सकती है कि जो स्पेशली बैड हैबिट्स होती है ईटिंग वगैरह की, अनहेल्दी डाइट लंबे समय तक लेते रहना, एक्सरसाइज नहीं है कुछ लाइफ के अंदर, तो ऐसे में आगे जाके क्या होता है कि आपका वेट गेन होगा, ओबेसिटी के प्रॉब्लम्स होने लगेंगे, और ओबेसिटी आगे जाके आपको ये डायबिटिक का जो प्रॉब्लम जो है वो ला सकती है। फिर आपकी लाइफ में अंदर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस है, ओके, आप काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं या फिर आप ऐसे माहौल में हैं कि जहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस रहता है, तो भी आगे जाके आपको जो है वो ये शुगर का प्रॉब्लम हो सकता है। फिर आपकी नींद पूरी नहीं होती, या फिर आप जो है लेट तक जागते हैं कुछ भी काम करने के लिए, या फिर किसी भी एक्टिविटी में आप रात को लेट तक लेट तक जो है जागते हैं, या फिर आपको नेचुरली प्रॉपर नींद नहीं आती, तो उसके कारण भी आगे जाके ये प्रॉब्लम जो है वो हो सकती है। फिर जो हार्मोनल इम्बैलेंस होता है कि जो हमारे पैंक्रियास के अंदर जो बीटा सेल्स है वो इंसुलिन रिलीज करते हैं और अल्फा सेल जो है वो ग्लूकागोन रिलीज करते हैं, और दोनों के जो कंबाइंड फंक्शन से हमारी शुगर लेवल जो है प्रॉपर मेंटेन रहती है। पर क्या होता है कि जब हार्मोनल इम्बैलेंस हो जाता है तो आगे जाके जो एक प्रॉपर एक मेंटेनेंस होता है ग्लूकागोन और इंसुलिन के कारण शुगर लेवल का, वो नहीं हो पाता और शुगर की मात्रा जो है वो आपके शरीर के अंदर बढ़ने लगती है। फिर जीनेटिक्स, कि जो ओबेसिटी आपको हो रही है, जीनेटिक्स आपके कि विरासत में आपको ऐसे जीन्स मिले हैं कि जिसके कारण कई बार ओबेसिटी भी आती है, या फिर उसके कारण फिर आगे जाके आपको डायबिटिक के सिम्टम्स भी देखने को मिल रहे हैं। फिर जो पैंक्रियाज में प्रॉब्लम की, जैसे अभी मैंने आपको समझा कि जो पैंक्रियाज के जो सेल्स होते हैं वो स्पेशली रिलीज करते हैं इंसुलिन को हमारे बॉडी के अंदर, और वो हमारे शुगर लेवल की अगर बढ़ जाती है तो उसको कम करने में मदद करते हैं। पर अगर आपका पैंक्रियाज अच्छे से काम नहीं कर रहा तो इंसुलिन सही मात्रा में रिलीज नहीं होगा, और इंसुलिन सही से रिलीज नहीं होगा तो शुगर की मात्रा जो है वो शरीर में बढ़ने लगती है। तो ये एक रीजन है। फिर ऑटो इम्यून डिसऑर्डर की, जिसके अंदर हमारे ही शरीर के जो हेल्दी सेल्स होते हैं वो हमारे ही बॉडी का जो पैंक्रियाज के जो सेल होते हैं उनको डैमेज करना शुरू कर देते हैं, जिसके कारण क्या होगा कि जो बीटा सेल रिलीज करते हैं इंसुलिन वो अच्छे से रिलीज नहीं होगा, और जिसके कारण टाइप वन या फिर टाइप टू डायबिटीज की कंडीशन जो है वो प्रोड्यूस होती है। स्पेशली जो बीटा सेल्स होते हैं वो आपके डैमेज होने लगते हैं। तो अब बात आती है कि ये प्रॉब्लम का रीजन किस तरह से हम पता लगे कि कैसे डायग्नोसिस हो सकता है। तो सबसे पहला डायग्नोसिस है कि पेशेंट की एक मेडिकल हिस्ट्री चेक करना जरूरी है कि जैसे अभी हमने जो सिम्टम्स देखे उस तरह से आप उसकी कोई मेडिकल हिस्ट्री देखें, फिजिकल एग्जामिनेशन करें, प्रॉपर पेशेंट काउंसलिंग करें, उससे बातचीत करें, तो आपको काफ़ी ज़्यादा रीजंस वगैरह पता चलेंगे। फिर ब्लड टेस्ट करा सकते हैं, प्रॉपर सीबीसी ब्लड टेस्ट यहाँ पे एक अच्छे से करा लेना जरूरी बनता है, या फिर आप टीसी टोटल काउंट करा लेते हैं। नेक्स्ट है ब्लड शुगर की यहाँ पे कंपलसरी जरूरी है कि ब्लड शुगर आप ग्लूकोमीटर से भी करवा सकते हैं, या फिर जो दूसरा टेस्ट आता है आरबीएस या फिर FPG fasting fasting plasma glucose test है, ओजीटीटी मतलब कि ओरल ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट है, और हीमोग्लोबिन ए वन सी जो टेस्ट है वो भी आप जो है वो करा सकते हैं कि जिससे एक प्रॉपर डायग्नोसिस हो जाएगा और उसके अकॉर्डिंग टू आप आगे ट्रीटमेंट वगैरह स्टार्ट कर सकते हैं। तो ट्रीटमेंट में सबसे पहले क्या करना है कि अगर आप अनहेल्दी डाइट्स ले रहे हैं तो उसको कंप्लीटली बंद कर दो और एक अच्छी हेल्दी डाइट लेना जो है वो शुरू कर दे कि जिससे आपका ये प्रॉब्लम जो है वो मैनेज हो सकता है। अच्छे से डाइटिशियन को भी आप कंसल्ट कर सकते हैं कि जो आपको एक प्रॉपर डाइट बताएंगे और वो डाइट को फॉलो करके आप शुगर के मात्रा को जो है वो कंट्रोल कर सकते हैं, शुगर लेवल को प्रॉपर आप जो है वो मेंटेन रख सकते हैं आपके शरीर के अंदर। सेकंड है कि जो स्ट्रेस के कारण ये प्रॉब्लम कई बार बढ़ते हैं तो आपका स्ट्रेस जो आप मेंटेन रखें कि अगर कोई स्ट्रेस के कारण आपका ये प्रॉब्लम हो रहा है तो वो एक्टिविटीज करना ही बंद कर दे, योगा वगैरह स्टार्ट करें, मेडिटेशन वगैरह करें कि जिससे ये कंडीशन जो है वो आपके काफ़ी ज़्यादा मैनेज रहेंगी। तीसरा, नींद पूरी नहीं होती तो प्रॉपर नींद ले, एटलीस्ट आठ घंटे की नींद लेनी चाहिए आपको, और वो भी एक गहरी नींद कि जो साउंड स्लीप वगैरह हम कहते हैं। फिर चौथा हम देखें तो रेगुलर आप एक्सरसाइज करें आपकी लाइफ के अंदर, या फिर साइकिलिंग या फिर वॉकिंग भी कर सकते हैं। कि आपको साइकिलिंग अच्छी लगती है तो साइकिलिंग कर सकते हैं, वॉकिंग कर सकते हैं कि जिससे आपके जो एक्स्ट्रा कैलोरीज वगैरह होती है वो बर्न होती है और उसके कारण जो है वो शुगर लेवल जो है वो मेंटेन रहता है। फिर जो एडेड शुगर्स की शुरुआत में भी मैंने बात की कि जो अनहेल्दी डाइट्स होते हैं, सॉफ्ट ड्रिंक्स वगैरह होते हैं, जैसे कि जिसमें काफ़ी मात्रा में एडेड शुगर्स होती है कि जो बाहर से काफ़ी ज़्यादा शक्कर उन्होंने डाली होती है, तो ऐसे डाइट को ही लेना आप कंप्लीटली बंद कर दें कि जिसमें एडेड शुगर्स जो होती है, तो ये आप खास अच्छे से ध्यान रखें। फिर आप जो करेला होता है फ्रेश, उसका जूस बना के भी ले सकते हैं, तो ये भी एक ऑप्शन रहता है, शुगर लेवल को मेंटेन रखते हैं।
तो अब आते हैं medicine के ऑप्शन में। तो medicine के अंदर काफ़ी सारे ऑप्शंस हमारे पास अवेलेबल है कि जिसको हम एंटी डायबिटिक्स ड्रग्स कहते हैं। तो एंटी डायबिटिक्स में सबसे पॉपुलर है कि जो है मेटफॉर्मिन की, जिसके 500 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में भी टैबलेट्स अवेलेबल है कि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि उसका एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन कि जो यूएसवी का है ग्लाइकोमेट एसआर करके, तो उसका जो डोज रहता है वो रहता है 0.5 से लेकर 2.5 ग्राम जितना पर डे, और वो दो से चार डोज में आप ले सकते हैं, मतलब हर छः या चार घंटे पे उसका डोज जो है वो ले सकते हैं। पर ध्यान ये रखना होता है कि प्रॉपर आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट के गाइडेंस के अकॉर्डिंग टू ही उसके डोज जो है वो आपको लेने चाहिए। सेकंड है मेटफॉर्मिन का 850 mg का भी ऑप्शन अवेलेबल रहता है। अगर मतलब कि 500 mg से आपके शुगर लेवल मैनेज नहीं रहते तो आपका डोज इंक्रीज करवा सकते हैं 850 mg जितना, इससे भी फर्क नहीं हो पड़ता। तो तीसरा ऑप्शन यहाँ पे बनता है उसके वन ग्राम के टैबलेट्स का कि जो सस्टेन रिलीज खास कर रहती है। फिर नेक्स्ट ऑप्शन है वो है ग्लिपिजाइड का। ग्लिपिजाइड के आप देखो कि पाँच मिलीग्राम के टैबलेट्स रहते हैं और उसका डोज रहता है पाँच से लेकर ट्वेंटी एम जी जितना पर डे के हिसाब से, और वो भी एक या दो डोज जो है वो आप ले सकते हैं हर आठ या फिर बारह घंटे पे। पांचवा ऑप्शन है वहां पे वो है डापाग्लिफ्लोजिन का है कि जिसका डोज रहता है खासकर पांच से लेकर दस M G per day orally. तो यहाँ पे उसका एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन है अस्ट्राजेनेका की, ये पांच एम जी के फिल्म कोटेड टैबलेट है और same film coated tablets दस मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में भी अवेलेबल रहती है। फिर नेक्स्ट जो ऑप्शन है वो है ग्ले ग्लिबेनक्लेमाइड का कि जो पाँच मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में अवेलेबल होती है और उसका डोज की हम बात करें तो पाँच से पंद्रह एम जी जितना होता है पर डे के हिसाब से, और वो भी एक या दो डोजेज में आप ले सकते हैं। नेक्स्ट है ग्लिकेजाइड का जो ऑप्शन है 60 मिलीग्राम की ये जो टैबलेट्स आती है और स्पेशली मॉडिफाइड रिलीज टैबलेट्स रहती है। यहाँ पे उसका एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन की जो डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी जो है वो मैन्युफैक्चर करते हैं। तो ये भी प्रिस्क्रिप्शन मेडिकेशन आती है प्रॉपर। और फिर नेक्स्ट जो ऑप्शन है वो है पियोग्लिटाजोन का कि जो 15 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में खासकर उसका मार्केटेड फॉर्मुलेशन अवेलेबल है और उसका डोज रहता है 15 से लेकर 45 मिलीग्राम जितना रहता है वंस अ डे, मतलब कि पूरे दिन में आप 15 से लेकर 45 एम जी जितना डोज जो है वो ले सकते हैं। मान लो कि कोई ये 15 एम जी वाली टैबलेट स्टार्ट करता है तो वो दिन में तीन बार जो है वो ले सकते हैं, जैसे टोटल डोज हो जाए पूरा दिन में 45 मिलीग्राम जितना। नेक्स्ट ऑप्शन है वो है अकारबोस का कि जो 50 एम जी की स्ट्रेंथ में ये टैबलेट्स अवेलेबल होती है और उसका जो डोज रहता है वो 50 से लेकर 100 मिलीग्राम जितना डोज आप ले सकते हैं दिन में तीन बार। फिर इलेवंथ ऑप्शन है वो है सीटाग्लिप्टिन का कि जो खासकर 100 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में अवेलेबल होती है, 50 एम जी में भी वो अवेलेबल होती है और उसका डोज रहता है 50 से 100 एम जी दिन में तीन बार आप ले सकते हैं।
फिर ग्लिमेपिराइड का भी यहाँ पे एक पॉपुलर ऑप्शन है, वो है सिर्फ वन एम जी की टैबलेट आती है वो, और उसका डोज रहता है एक से लेकर छः एम जी दिन में एक बार। फिर नेक्स्ट जो है उसका कॉम्बिनेशन है ग्लाइकोमेट जी पी वन की, जिसके अंदर ग्लाई ग्लिमेपिराइड वन मिलीग्राम है और साथ में है मेटफॉर्मिन 500 मिलीग्राम जितना, कि इसका जो डोज है वो एक टैबलेट जो है वो सुबह लेनी होती है, मतलब कि नाश्ता वगैरह करने के बाद या फिर खाने के बाद पेशेंट लेते हैं, और जो दूसरी टैबलेट है वो आप रात को डिनर के साथ जो है वो ले सकते हैं। अगर इस, अगर ये कॉम्बिनेशन से भी शुगर लेवल जो है वो मैनेज नहीं हो रही है, कम नहीं हो रही है, तो ग्लिमेपिराइड का डोज बढ़ के हो जाता है आपके लिए टू मिलीग्राम जितना, और मेटफॉर्मिन साथ में रहेंगी 500 सौ एम जी जितने, तो सिमिलर डोज में उसको आप ले सकते हैं। फिर नेक्स्ट ऑप्शन है वो है वीडाग्लिप्टिन का, कि जो 50 एम जी की स्ट्रेंथ में जो है उसकी टैबलेट्स अवेलेबल होती है। तो उसका डोज रहता है 50 एम जी दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार बिफोर मील जो है उसको लेनी होती है। आगे समझते हैं अब कुछ आयुर्वेदिक और होम्योपैथिक फॉर्मुलेशंस के अंदर कि जो एंटीबायोटिक आप मेडिसिन तो ले रहे हैं, पर उसके साथ ये भी आप दवाइयाँ शुरू कर सकते हैं, जैसे कि एस बी एल के डिबोनिल ड्रॉप्स आते हैं। तो ये ड्रॉप्स आपको लेने कैसे, तो क्या करना होता है कि ये जो ड्रॉप्स है वो आपको हाफ कप जितने पानी में लेने होते हैं, दस जितने ड्रॉप्स, और वो दिन में तीन या फिर दिन में चार बार जो है वो आप ले सकते हैं। अगर ड्रॉप्स आपको सूट नहीं करते तो आप डिबोनिल के जो टैबलेट्स आते हैं वो भी ले सकते हैं, जिनका डोज रहता है कि आपको चार टैबलेट लेनी होती है और वो दिन में चार या छः बार जो आप ले सकते हैं डेली। फिर नेक्स्ट ऑप्शन है हिमालय के डायबेकॉन डीएस करके जो टैबलेट्स आती है कि जो आपकी शुगर की जो मात्रा है उसको मेंटेन रखने में काफ़ी ज़्यादा आपको मदद कर देगी, जिसका डोज रहता है कि एक या दो टैबलेट आप दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार जो है वो ले सकते हैं। नेक्स्ट है हाइपोनिड टैबलेट्स करके आती है चरक फार्मा का, तो उसका भी डोज रहता है एक या दो टैबलेट दिन में दो बार जो है आप ले सकते हैं। मान लो कि आपने सुबह एक टैबलेट खाई और दूसरी टैबलेट जो आप रात को भी ले सकते हैं, या फिर सुबह दो टैबलेट रात को दो टैबलेट, कि जिससे भी आपकी शुगर की मात्रा काफ़ी ज़्यादा मैनेज रहती है, मेंटेन रहती है। और आखिरी एक ऑप्शन है वो है दिव्य फार्मेसी का मधुनाशिनी वटी की जो पतंजलि का प्रोडक्ट है, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करती है शुगर लेवल को कंट्रोल करने के लिए। तो ऐसे समझे कि आपको सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में, बीमारियों के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऐप पर। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। So good luck and all the best.